सभी मित्रों को एक बार फिर से नमस्कार। मित्रों, हम लोग बात करने जा रहे हैं इस एंटीबायोटिक में आपके स्थानीय स्वशासन। डिमांड भी थी आपकी, आपकी भी डिमांड है, एग्जामिनर की भी डिमांड थी। स्थानीय स्वशासन से आपका सवाल बनता है और इसकी वीडियो भी आपको कम मिल पाता है और मुश्किल से आपके चार या पांच मिनट में आपको स्थानीय स्वशासन में यहाँ कंप्लीट कर दूंगा। हाँ, इसका एक पार्ट और आएगा, उसमें हम सरपंच, जिला प्रमुख, प्रधान की बात करेंगे, सामान्य बातें यहाँ हो जाएंगी। स्थानीय स्वशासन साथियों आपको पता है महात्मा गांधी जी ने एक सपना देखा था कि आपके ग्रामीण स्तर पर आपके शासन हो, सत्ता का आपका विकेंद्रीकरण हो और ग्रामीण इलाके की भूमिका हो। और इससे पहले हम लोग बात करें आपके स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन कहा जाता है, वायसराय लॉर्ड रिपन। पहली बार इन्होंने आपके स्थानीय शासन बोर्ड का क्या किया था, गठन किया था। हमारे संविधान निर्माताओं ने इनका ध्यान रखा था। उन्होंने ये कहा कि राज्य का आपके नीति निर्देशक तत्वों में लिखा है कि राज्य अपने राज्यों में, आप लोगों के अपने क्षेत्र में आपके पंचायतों का गठन कर सकेगा। अनुच्छेद 40 में यह कहा गया है। यह नहीं कहा गया कि गठन कर दीजिए, यह नहीं कहा कि आप गठन हमने कर दिया, नहीं, प्रावधान किया गया था। तो गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित अनुच्छेद आपका 40 रहा है। बात करते हैं कि आजादी मिली हमें, भारत का संविधान लागू हुआ, अब सत्ता का विकेंद्रीकरण कैसे किया जाए। साथियों, हमने शुरुआत की, गांधी जयंती आई 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, सामुदायिक विकास कार्यक्रम चलाया। पंडित आपके जवाहरलाल नेहरू जी हमारे प्रधानमंत्री है, इनके यहाँ उसमें आप लोगों को सामुदायिक विकास कार्यक्रम भारत में चला गया 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को साथियों, लेकिन इसमें सफलता नहीं मिली। बात आई कि हम कैसे विकेंद्रीकरण करें, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण कैसे हो, ठीक है कि लोकतांत्रिक शासन है, जनतांत्रिक शासन है, इसका विकेंद्रीकरण कैसे किया जाए मित्रों। इसके लिए एक समिति गठन किया गया, उस समिति को नाम दिया ग्रामोद्धार समिति, कि ग्राम का उद्धार कैसे हो, ग्रामोद्धार समिति, और उसके अध्यक्ष बनाए बलवंत सिंह मेहता को। मित्रों, ये बलवंत सिंह मेहता राजस्थान वाला नहीं है, कहीं आप सोचे सर उदयपुर वाला है और सबसे पहले जो संविधान पर हस्ताक्षर किया राजस्थान की तरफ से तो वही बलवंत सिंह मेहता, नहीं मित्रों, ये आपके गुजरात के मुख्यमंत्री रहे, गुजरात के थे। इन्होंने सुझाव दिया कि ऐसा है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण होना चाहिए। सबसे पहले लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की बात की वे आपके बलवंत सिंह मेहता ने की, और इन्होंने कहा कि पंचायती राज व्यवस्था है वे तीन स्तरीय होनी चाहिए। कितनी स्तरीय? तीन स्तरीय आपकी पंचायत व्यवस्था होनी चाहिए, एक आपके जिला लेवल पे, एक आपके पंचायत समिति यानी आपके ब्लॉक स्तर पर, और एक आपके ग्रामीण क्षेत्र में आपके जिसे हम पंचायत बोलेंगे ग्राम पंचायत। तो आपके सत्ता का विकेंद्रीकरण, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायत राज त्रिस्तरीय होनी चाहिए, यह सुझाव दिया हमारे, किसने दिया? आपके आप लोगों के बलवंत सिंह मेहता ने। पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार जो कहा जाता है वे आपके बलवंत सिंह मेहता को कहा जाता है मित्रों। और इन्होंने जो आपकी रिपोर्ट प्रस्तुत की, उस रिपोर्ट को सरकार ने, भारत सरकार ने साथियों मनन किया और जनवरी उन्नीस में राष्ट्रीय विकास परिषद ने राज्यों को निर्देश दिया कि आप जल्दी ही आप लोकतांत्रिक सत्ता का विकेंद्रीकरण के लिए, स्थानीय स्वशासन के लिए, ग्रामीण क्षेत्र में आपके जनता की भागीदारी के लिए आप अपने राज्यों में पंचायती राज व्यवस्था का क्या कीजिए, शुरुआत कीजिए। मित्रों, बात आई कि सबसे पहले कौन इस सुझाव का अमल करेगा, तो सबसे पहले राष्ट्रीय विकास परिषद के सुझाव पर जो काम किया वे राजस्थान राज्य ने किया। वे आपके गांधी जयंती 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान हमारा पहला राज्य बना जो पूरे भारत में आपके पंचायती राज व्यवस्था को लागू करेगा। नागौर के बगदरी गांव है, पंडित नेहरू साहब उद्घाटन करने के लिए आया और आपके मोहनलाल सुखाड़िया साहब हमारे मुख्यमंत्री थे। भारत का दूसरा राज्य कौन सा होगा? आंध्र प्रदेश होगा। एंटीबायोटिक के रूप में ज्यादा हमें दिमाग नहीं लगाना है, केवल सुनना है और मनन करना है। मैंने उसी हिसाब से सुना रहा हूं ताकि आपके दिमाग में अपने आप छा जाए। अब मित्रों बात आती है कि पंचायत राज व्यवस्था संबंधित कौन कौन सी आपके संस्थाओं गठन हुआ। तो एक आपके अशोक मेहता समिति गठन 1977 में हुआ, रिपोर्ट दी 1978 में, तेरह सदस्यीय समिति थी। क्या सुझाव दिया इन्होंने? कहा देखो ऐसा है कि आपके जो तीन स्तर पे पंचायत है उसके स्तर पे दो स्तर किया जाए। कितना? दो स्तर, कि जिला स्तर और जिला परिषद और आपके मंडल पंचायत। पूछे आपसे कि त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था का, तो आपके बलवंत सिंह मेहता दो स्तर पर अशोक मेहता समिति ने दिया और उन्होंने कहा कि राज्य में एक राज्य वित्त निगम का भी गठन होना चाहिए, तो राज्य वित्त निगम का सुझाव दिया, पार नहीं पड़ी। अब आपके डॉक्टर पीबी राव समिति गठन किया उन्नीस सौ पचासी में, इसने कहा नहीं साहब तीन स्तर नहीं, दो स्तर नहीं, चार स्तर कर दीजिए, एक आपके ग्राम के नाम से और बना दीजिए। तो इन्होंने चार स्तर, बलवंत सिंह मेहता ने तीन स्तर, अशोक मेहता ने आपके कितना कि आप लोगों के दो स्तर, और डॉक्टर आपको पीवी राव समिति ने इन्होंने कहा कि आपके चार स्तर, और उन्होंने यह भी कहा कि ऐसा है जिला विकास आपके कमिश्नर का भी एक आपके क्या होना चाहिए, आपके पद का आपका सर्जन होना चाहिए, एक पद होना चाहिए। पूछे आपसे जिला विकास कमिश्नर का पद का कौन सी समिति ने नाम लिया है, तो डॉक्टर पीवी राव समिति ने नाम दिया है। तो बात समझ गए, वहां तीन की, इन्होंने दो की, इन्होंने चार की बात की। अब बात करते हैं डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति। मित्रों इसका जो गठन हुआ वे पंचायतों का पुनर्जीवन, ठीक है पंचायत आगे लेके डगमगा रही है क्योंकि संवैधानिक मान्यता नहीं मिली। अब हम संवैधानिक मान्यता देने के और कदम बढ़ाते हैं, तो आपके एल वी सिंघवी समिति गठन हुआ, इनके एक समिति गठन हुआ पंचायतों का पुनर्जीवन नाम से साथियों, और उस समिति के जो अध्यक्ष थे वे आपके डॉक्टर एल एम सिंघवी थे। इस समिति ने सुझाव दिया कि पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिलना चाहिए। जब तक पंचायतों को संविधान दर्जा नहीं मिलेगा तब तक लोकतांत्रिक शासन का ग्रामीण स्तर पहुंचना साथियों मुश्किल है। तो पंचायतों को संविधान दर्जा मिलना चाहिए। दूसरा, पंचायतों का चुनाव गैर राजनीतिक दल से वह नियमित होना चाहिए, कि गैर राजनीतिक दल के आधार पर होना चाहिए। आज भी देखो आपने किसी राजनीतिक दल का सिंबल नहीं होता है, सपोर्ट हो सकता है, लेकिन पंचायत में आप लोग देखेंगे कि ग्राम पंचायत यानी आपके साथियों आपके सरपंच है, यानी ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत का जो क्या होता है पंचायतों का मुखिया गैर समय, लेकिन आज आपके जिला परिषद और पंचायत समिति का तो सिंबल पर होता है, लेकिन ग्राम पंचायत का आपका आज भी गैर राजनीतिक दल और नियमित चुनाव होता है, तो गैर राजनीतिक दल पर आधारित पर चुनाव होना चाहिए, ये कह रहा है एम एल सिंघवी समिति। फिर साथियों एक समिति है जिनका नाम है पी के थुंगन समिति, ठीक है, अट्ठासी में इसका गठन हुआ। इसने कहा कि ऐसा है कि पंचायत राज व्यवस्था का संबंध आप राज्यों से हटा दीजिए, डायरेक्ट कहां से कर दीजिए, केंद्र से। और इन्होंने भी कहा कि जल्दी हमें संवैधानिक दर्जा देना चाहिए पंचायतों को। बात आई मित्रों, हमारे राजीव गांधी प्रधानमंत्री जी हुआ करते थे, चौसठवां संविधान संशोधन लेके आए साथियों विधेयक, लोकसभा में पारित हो गए, राज्यसभा में पारित नहीं हुआ साथियों, तो बात सपने अधूरे रह गए। अब हम लोगों ने कहा प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव समिति साथियों, ये आपके दो लाते हैं, क्या कहते हैं कि आप लोग दो लाते हैं। नंबर एक कि आप लोगों को तेहत्तरवां संविधान संशोधन और चौहत्तरवां संविधान संशोधन इन्हीं के समय आएगा। और वे क्या है देखिए, आपके प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव सरकार कि आपके तेहत्तरवां संविधान संशोधन जो लेके आएंगे तो आपके लागू हुआ तेहत्तरवां संविधान संशोधन 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, चौहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे को, 24 अप्रैल को। इसीलिए हम लोग पंचायत दिवस मनाते हैं साथियों। आपके पंचायती राज, ये पंचायती राज में नगर निगम नहीं है, संविधान में नगर पालिका लिखा हुआ, कहीं आप नगर निगम करके आ जाए, नगर पालिका लिखा हुआ है। दो प्रकार का शासन होगा, एक आपके ग्रामीण क्षेत्र में होगा, एक आपके शहरी क्षेत्र में होगा। ग्रामीण क्षेत्र में उसमें पंचायत नाम दिया गया है और वैसे आपके क्या है, नगर पालिका है। तो भाग नौ में पंचायतों को स्थान दिया गया है और भाग आप लोगों के नौ कै में, क्या कहा मैंने, भाग नौ कै में, भाग नौ कै में साथियों आपको जो स्थान दिया गया है वे आपके नगर पालिका को दिया गया है, ध्यान रखें आप लोग, ठीक है। अनुच्छेद आपके दो सौ तिरालीस, देखिए नगर निगम नहीं है, संविधान में नगर पालिका शब्द है, आपको नोट करने लायक है, ठीक है। दो सौ तिरालीस में परिभाषा दी गई है कि पंचायत क्या है, वहां दो सौ तैंतालीस में परिभाषा है। दो सौ तिरालीस के में पंचायत गठन की बात की गई है और दो सौ तिरालीस में आपके नगर पालिका गठन की बात की गई है। मित्रों इनके लिए आपकी अनुसूचियां बनाई है। भारतीय संविधान में जो अनुसूचियां हैं कि आपके अनुसूची ग्यारह, अनुसूची ग्यारह आपके पंचायतों से संबंधित है और आपके अनुसूची बारह नगर पालिका से संबंधित है। आपके नगर, आपके पंचायतों के बारे में, यानी पंचायतों के क्या क्या कार्य होंगे, तो पंचायतों के जो कार्य होंगे उनका हमें अनुसूची ग्यारह मिलता है और आपके जो पंचायती राज है, पंचायत व्यवस्था, उन उनतीस प्रकार के आपके कार्य बताए गए और इसमें अनुसूची बारह है, तो विषय अठारह। अनुसूची का मतलब है क्या लिख दिया, ये कार्य कार्य होंगे, ये उल्लेख कर दिया संविधान में, लेकिन कौन कौन से कार्य होंगे तो उनकी गिनती कहां होगी, आपकी गिनती कहां होगी मित्रों, आपकी गिनती होगी अनुसूचियों में, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। तो आपकी बात समझ गई है। अब बात आते हैं कि हमारे राज्य निर्वाचन आयोग, मित्रों केंद्रीय निर्वाचन आयोग है, वे आपका उसका काम है केवल लोकसभा और राज्यसभा के, सॉरी आपके जो ऊंचे चुनाव है, लोकसभा है, आपके जो भी है, आपके विधानसभा है, उनका चुनाव आपके भारतीय निर्वाचन आयोग करवाता है। भारतीय निर्वाचन आयोग का पंचायती राज व्यवस्था से संबंध कुछ भी नहीं है और राज्य निर्वाचन आयोग का कोई संबंध नहीं है आपके लोकसभा और आपके विधानसभा के चुनावों से। इसका काम है राज्य निर्वाचन आयोग का, जैसे हमें पंचायती राज व्यवस्था करेंगे, संवैधानिक मान्यता देंगे, तो इसका भी हमें प्रावधान करना पड़ेगा। यही तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा आपके अनुच्छेद दो के में इसका प्रावधान किया गया है। संवैधानिक निकाय है क्योंकि संविधान में स्थान दिया गया है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त की बात करें तो इसका जो मुखिया होगा वह मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा साथियों, जिसकी नियुक्ति राज्यपाल करेगा। वर्तमान में प्रेम सिंह मेहरा है और पहले आपके जो राजस्थान के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त हुए हैं वे अमर सिंह राठौड़ हैं। साथियों कार्य क्या है? स्थानीय स्वशासन के चुनाव, आपके वोटर लिस्ट तैयार करना, सरपंचों की वोटर लिस्ट कौन करवाएगा? भारतीय निर्वाचन आयोग नहीं करवाएगा। भारतीय निर्वाचन आयोग तो आपके एमएलए के चुनाव होते हैं, उसकी वोटर लिस्ट तैयार करवाते हैं। सरपंचों की वोटर लिस्ट तैयार करना, उनका कार्यक्रम घोषित करना, जो भी है वे आपके राज्य निर्वाचन आयोग के दायरे में है। साथियों टेलीग्राम पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी आप कहते हो स्क्रीनशॉट नहीं लेने देते तो ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ये लीजिए आपके स्क्रीनशॉट मार लीजिए, मार लीजिए स्क्रीनशॉट, ये लीजिए, ठीक है, ये लीजिए, क्लियर, ये लीजिए, ये लीजिए। तो एक क्लास और आएगी अभी आपकी यहाँ, जिसमें हम सरपंच को कौन हटाएगा, जिला यानी इनके पदाधिकारी हैं, सरपंच है, आपके प्रधान है, जिला प्रमुख, उनके कैसे चुनाव होता है, कैसे पंचायत गठन होता है, कितनी जनसंख्या है, कितने मेंबर होंगे, उस पर एक क्लास और लेके आऊंगा। शानदार क्लास है, आगाज है, दो घंटे में पंचायती राज व्यवस्था सुलटती है, जो मात्र आपके पांच पांच दस दस मिनट के दो पार्टों में सुलट जाएगा। रिवीजन के लिए शानदार है और सवाल बाहर नहीं जाएगा और पूरा प्रयास किया मैंने समझाने का। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटे के निशान दबा देना, क्लास को शेयर कर लेना, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में डाल देना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना RAITHAN के नाम से। Thank you, धन्यवाद।